नमस्कार, आप देख रहे हैं CNEWS Bharat और मैं हूं आपके साथ Priya Srivastava. International space station से 3 एस्ट्रोनॉट्स को लेकर रूसी सोयुज कैप्सूल धरती पर लौट आया है। इसमें 2 रूसी और एक अमेरिकी एस्ट्रोनॉट शामिल हैं। दोनों एस्ट्रोनॉट्स ने रिकॉर्ड 374 दिन स्टेशन पर रहने के बाद वापसी कर ली है, जिसके बाद पूरी दुनिया ये जानना चाहती है कि आखिर सोयुज कैप्सूल क्या होते हैं और कजाकिस्तान में इसे कैसे लैंड करवाया गया। दरअसल international space station से 3 एस्ट्रोनॉट्स को लेकर सोयुज कैप्सूल ने कजाकिस्तान में लैंड किया है। इसमें 2 रूसी और एक अमेरिकी अंतरिक्ष यात्री हैं, जिसमें से 2 ने INS यानी कि अंतरिक्ष में space station में 374 दिन रहने का रिकॉर्ड बनाया है, जबकि तीसरे ने 6 महीने अंतरिक्ष में बिताए हैं। अब international space station पर 8 अंतरिक्ष यात्री यानी कि एस्ट्रोनॉट्स बचे हुए हैं, जिसमें सुनीता विलियम्स भी शामिल हैं, जिन्हें सोयुज कैप्सूल से नहीं लाया गया। ऐसे में चलिए आपको बताते हैं कि आखिर सोयुज कैप्सूल क्या होता है, जिसको लेकर पूरी दुनिया में हलचल मच गई है। सोयुज एक रूसी अंतरिक्ष यान है जिस पर सवार होकर अंतरिक्ष यात्री international space station की यात्रा करते हैं। ये कजाकिस्तान के बैकोनूर कॉस्मोड्रोम से लॉन्च किया जाता है। बता दें कि वहीं लैंड भी करता है। ये यात्रियों को international space station तक पहुंचाता है और मिशन पूरा होने के बाद वापस लाता है। सोयुज अंतरिक्ष यान के जिस हिस्से में अंतरिक्ष यात्री सवार होते हैं उसे कैप्सूल कहा जाता है। इसमें केवल 3 अंतरिक्ष यात्री ही सवार हो सकते हैं। सोयुज कैप्सूल को सोयुज रॉकेट के ऊपर से लॉन्च किया जाता है। इसमें लगभग 2.5 घंटे पहले चालक दल के सदस्य अंतरिक्ष यान में पहुंच जाते हैं। अंतरिक्ष में पहुंचने से पहले ये 6 घंटे लगाता है और डॉकिंग स्वचालित होता है। इसे चलाने के लिए चालक दल को मशक्कत नहीं करनी पड़ती है। वहीं वापसी में इसका केवल डिसेंट मॉड्यूल लैंड करता है और दूसरे मॉड्यूल को पृथ्वी के वातावरण में जला दिया जाता है। वापसी में धरती पर आने में से केवल 3.5 घंटे ही लगते हैं। सोयुज कैप्सूल की लैंडिंग से 15 मिनट पहले यान को धीमा करने के लिए 4 पैराशूट भी तैनात किए जाते हैं। इससे इसकी स्पीड कम हो जाती है। यह कजाकिस्तान में चुने गए 40 किलोमीटर क्षेत्र के घास के मैदानों में कहीं भी उतर सकता है। किसी आपात स्थिति में हालात बिगड़ने पर भी इसे लैंड कराया जा सकता है। हालांकि इससे पैसों की अच्छी खासी बर्बादी भी होती है। कजाकिस्तान में ISS से 3 यात्रियों को लेकर जो कैप्सूल लैंड किया है वो सोयुज MS-25 है। इससे सबसे पहले एक एस्ट्रोनॉट बाहर आए जो कमांडर थे।
इस बार इन्होंने अंतरिक्ष में 374 दिन बिताए हैं। इसके साथ ही ओलेग ने भी अंतरिक्ष में रहने का अपना 1111 दिनों का रिकॉर्ड बना लिया है। इसके साथ ही ISS से चालक दल के सदस्य भी वापस आए जिन्होंने 372 दिन सफलतापूर्वक पूरे किए हैं। यानी कि सोयुज कैप्सूल को लेकर कई सवाल पूरी दुनिया में पूछे जा रहे हैं और पूरी दुनिया इस टेक्नोलॉजी के बारे में जानना चाहती है, जिसके बाद इसको लेकर कई और जानकारियां भी आने वाली हैं। फिलहाल इस रिपोर्ट में इतना ही। देश दुनिया की बाकी खबरों के साथ जुड़े रहने के लिए आप देखते रहिए CNEWS Bharat.